हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। तो दोस्तों, आज हम बीएड प्रथम वर्ष तृतीय प्रश्न पत्र समसामयिक भारत में शिक्षा के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर थर्टी थ्री। तो दोस्तों, कल हमने देखा था बेसिक शिक्षा के आधारभूत सिद्धांत, जिसमें पहला पॉइंट था अनिवार्य एवं निःशुल्क सिद्धांत और दूसरा पॉइंट था हस्तकला का सिद्धांत, तीसरा था मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा देने का सिद्धांत और चौथा था आत्मनिर्भर या स्वावलंबी सिद्धांत, पांचवा था जीवन से जोड़ने संबंधित सिद्धांत और छठा था सत्य, अहिंसा और सर्वोदय का सिद्धांत और सातवां था एकीकरण का सिद्धांत। तो दोस्तों, ये सारे सिद्धांत हमने डिटेल में देखे थे। आज हम देखेंगे वर्धा शिक्षा योजना की विशेषताएं। तो चलिए देखते हैं। वर्धा शिक्षा योजना की निम्नलिखित विशेषताएं थीं। नंबर वन था, इस योजना में शिक्षण का केंद्र बालक होता है, अतः यह बाल केंद्रित शिक्षा है। इसकी क्या विशेषता है? इसमें जो शिक्षण का केंद्र है वो बालक है और इसलिए ये बाल केंद्रित शिक्षा है। और नंबर दो है, इसमें बालक स्वक्रिया अथवा आत्मचेष्टा द्वारा सीखता है। तो दोस्तों, इसमें करके सीखने की तरह एक तरह से यहाँ पे हस्तकला, हस्तकौशल के माध्यम से बालक को स्वक्रिया के माध्यम से एक तरह से आत्मचेष्टा द्वारा वो सीखता है। इसमें शिक्षण किसी शिल्प कार्य द्वारा किया जाता है और इसका अन्य पाठ्य विषयों से सहसंबंध स्थापित किया जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें कि किस तरह से शिल्प कार्य के माध्यम से अन्य पाठ्य विषयों से सहसंबंधित शिक्षा दी जाती थी। इस योजना में शिक्षक एवं बालक दोनों को कार्य करने की अधिक स्वतंत्रता रहती थी। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें किस तरह से कार्य के माध्यम से, चाहे वो शिक्षक हो या बालक हो, उसको अपनी एक स्वतंत्रता थी कार्य को करके सीखने की। तो और नंबर फाइव हम देखें, इसमें उत्पादकता पर बल दिया जाता है। तो दोस्तों, अगर हम बात करें वर्धा शिक्षा योजना की विशेषताओं में, तो इसमें उत्पादकता पर बल दिया जाता था। किस तरह से बालक अपने हस्तकौशल के माध्यम से अधिक से अधिक उत्पादन करे होगा, वो विद्यालय के व्यय में खर्च किया जाता था। तो इसमें हम नंबर सिक्स देखें, इसमें बालक हस्तकार्य के प्रति आदर करना सीखते हैं। तो एक तरह से बालक अपने कार्य से प्रेम करना, कार्य में रुचि रखना सीखता था। इस योजना में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था है। एक तरह से कह सकते हैं कि इस योजना के माध्यम से अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा दी जाती है और इसमें शिक्षण का माध्यम जो था वो मातृभाषा है।
इसमें शिक्षक एवं छात्र सामाजिक प्रगति के लिए कार्य करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखिए किस तरह से हस्त कौशल के माध्यम से छात्र अपने भावी जीवन के लिए तैयार होता है। साथ ही इस उत्पादन के माध्यम से जो छात्रों के द्वारा किया जाता था उससे समाज की प्रगति होती थी, उनके विद्यालय की प्रगति होती थी और एक तरह से राष्ट्र और देश की भी प्रगति हो रही थी। इसमें छात्रों में आदर्श नागरिकता का विकास भी हो रहा था। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें कि किस तरह से छात्र स्वावलंबी होने के साथ साथ उनके अंदर एक आदर्श नागरिक का भी विकास हो रहा था। तो दोस्तों इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो वर्धा शिक्षा योजना थी उसकी विशेषताओं में सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ये थी कि बालक सेल्फ डिपेंड होना सीख रहा था। कहीं ना कहीं वो शिक्षा के साथ साथ खुद को स्वावलंबी बना रहा था। हस्तकौशल के माध्यम से एक उसके अंदर स्किल डेवलप हो रही थी जो उसके भावी जीवन में, उसके जीवन निर्वाह में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रही थी। तो दोस्तों अब हम देखते हैं बेसिक शिक्षा का पाठ्यक्रम। बेसिक शिक्षा योजना के पाठ्यक्रम में निम्नलिखित विषयों का समावेश किया गया। नंबर वन है हस्त कौशल यानी कि क्राफ्ट। इसके अंतर्गत कताई, बुनाई, कृषि, बागवानी, काष्ठ कला, लकड़ी का काम, चमड़े का काम, मिट्टी का काम, पुस्तक कला एवं अन्य स्थान उद्योग के विषय को पाठ्यक्रम में स्थान दिया है। तो दोस्तों हस्त कौशल के माध्यम से अलग अलग तरह के कार्य छात्रों को सिखाए गए, जिसमें कताई, बुनाई, कृषि, बागवानी, काष्ठ कला, लकड़ी का काम और चमड़े का काम, मिट्टी का काम, पुस्तक कला एवं अन्य स्थान उद्योग के विषय को पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया और इसके माध्यम से छात्र अपने जीवन में इन सब कलाओं के लिए प्रेरित हुए। अब हम देखते हैं नंबर दो है मातृभाषा। पाठ्यक्रम में नंबर दूसरा क्या था? मातृभाषा। और नंबर तीसरा था मात, अगर हम बात करें मातृभाषा की तो मातृभाषा से शिक्षा लेना छात्रों के लिए भी आसान था, क्योंकि वो जो चीज़ें अपने दैनिक जीवन में जिन भाषा का उपयोग कर रहे थे उसी भाषा में उन्हें शिक्षा ग्रहण करने का मौका मिल रहा था, जिससे उन्हें कठिनाइयाँ कम होने वाली थी। अब हम देखते हैं नंबर थ्री है गणित। अंक गणित, बीज गणित, रेखा गणित, नाप तौल आदि विषय इसके अंतर्गत आते थे। तो गणित के अंतर्गत क्या क्या आते थे? अंक गणित, बीज गणित और रेखा गणित और नाप तौल, ये सारी चीज़ें आती थी। अब हम नंबर फोर देखें तो सामाजिक विषय, इसके अंतर्गत इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र एवं कुछ प्रमुख घटनाओं को पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया था। तो दोस्तों अगर हम बात करें सामाजिक विषय की तो इतिहास, भूगोल और नागरिक शास्त्र के साथ साथ कुछ प्रमुख महत्वपूर्ण घटनाओं को पाठ्यक्रम में रखा गया था। तो अगर हम बात करें नंबर फाइव पे सामान्य विज्ञान की, तो इसके अंतर्गत जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, और हम देखें आगे, रसायन विज्ञान, कृषि विज्ञान और प्रकृति निरीक्षण, भौतिक विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान एवं मानव शरीर विज्ञान को पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें जो सामान्य विज्ञान में बालकों के पाठ्यक्रम में जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान, कृषि विज्ञान, प्रकृति निरीक्षण और भौतिक विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान एवं मानव शरीर विज्ञान को पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया था। और नंबर सिक्स पर हम देखें संगीत, नंबर सेवन सेवन पर देखें तो चित्रकला और रेखा चित्र, ये सारे विषय भी पाठ्यक्रम में रखे गए थे। और नंबर एट पर हम देखें हिंदुस्तानी हिंदी, उनके लिए जिनकी मातृभाषा हिंदी नहीं है। तो दोस्तों हिंदुस्तानी हिंदी ये पाठ्यक्रम में उनके लिए थी जिनकी मातृभाषा हिंदी नहीं थी। अब हम देखें नंबर नाइन है आचरण शिक्षा। इसके अंतर्गत नैतिक शिक्षा, सामाजिक राष्ट्रीय उत्सवों को मनाना और समाज सेवा को पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया था। तो किस तरह से हम देखें आचरण शिक्षा के माध्यम से बालकों में नैतिक शिक्षा का विकास, सामाजिक राष्ट्रीय उत्सवों को एक साथ मनाने और समाज सेवा को पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया था। अब हम देखते हैं नंबर टेन है स्वास्थ्य विज्ञान। इसके अंतर्गत सफाई, व्यायाम एवं खेलकूद के विषय को पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया था। तो दोस्तों इस तरह से हम देखें तो लगभग सारे विषयों के लिए बेसिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में स्थान दिया गया था, जिससे बालक का सर्वांगीण विकास हो सके। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण क्या था, मातृभाषा में शिक्षा देना और साथ ही हस्त कौशल, जिसमें हमने देखा था कि हर तरह के उन स्किल डेवलपमेंट के की बात कही गई थी कि बालक की जिस स्किल में रुचि हो वो उस स्किल के माध्यम से या जिस स्कूल स्किल से वो संबंध रखता हो, चाहे वो कृषि से संबंध रखता हो तो वो कृषि के कार्यों के लिए बागवानी और कृषि कार्य हस्त कौशल के रूप में चुन सकता था। और साथ ही अगर वो लकड़ी के काम में रुचि रखता है तो लकड़ी के काम सीख सकता है, और अगर वो क्राफ्ट या कला के काम में रुचि रखता है तो ये सारी चीज़ें सीख सकता है। एक तरह से यहाँ पर छात्रों की रुचि का भी ध्यान रखा गया था और उनके लिए उनके पाठ्यक्रम में ऐसे हस्तकलाओं को स्थान देने से कहीं ना कहीं उनको अपने भावी जीवन के लिए कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं थी। वो इन हस्तकौशल के माध्यम से अपने आने वाले जीवन में जीवन निर्वाह के साथ साथ देश के उन्नति में सहयोग भी कर सकते थे। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये शिक्षा पाठ्यक्रम बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था। उस समय के हिसाब से कहीं ना कहीं जो समय की मांग थी उस हिसाब से, क्योंकि उस समय जो अंग्रेज़ों का शासन था और देश में कहीं ना कहीं उनके शासन की वजह से देश कहीं ना कहीं धीरे धीरे पीछे हो रहा था, तो देश को उन्नति की दिशा में ले जाने का कार्य करने का श्रेय हम इन्हें दे सकते हैं। इस पाठ्यक्रम की वजह से छात्रों में एक तरह से उत्साह आता, एक तरह से उन्हें मोटिवेट करने का जरिया था कि वो हस्तकौशल के माध्यम से अपनी शिक्षा को पूर्ण करें और जीवन में कितनी भी समस्याओं का समाधान करने में वो खुद सक्षम हो पाएँ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखिए और अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, हमेशा खुश रहिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच.